इस स्कूल के दिनों को याद करने की कोशिश करो आप अब घर कोई होमवर्क मिला है मतलब मानलो आपको कल एक होमवर्क दिया गया और कोई मैथमेटिक्स का सम था कुछ क्वेशन था और अगले दिन आप स्कूल पहुंचे और आप वो होमवर्क करके नहीं गये हैं अब उन पचास मिनट चालिस मिनट के स्कूल के पीरिड में दिल कैसे धड़कता था आँख हैसे नीचे किये हो गये हैं फिर कनकियों से देख भी रहे हैं कि कहीं टीचर मुझे ही न उठा दे आओ बेटा अपनी कॉपी लेकर या बोर्ड पर आकर के क्वेशन को सॉल्व करो तो यह क्या है अब आपकी जितनी इनर्जी उस चालिस मिनट में जो आपका हाल है ना कान की जो गर्माहट है चेहरे की जो लालिमा है पैर में कमपन है कि पता नहीं कहीं आज हला काल हो ही न जाओ यहां पर कहीं बुला ही न ले यह कितना खतरनाक है वो चालिस मिनट निकालना बहुत खतरनाक होता था लेकिन अगर वहीं पर काम घर पर करके आये होते तो बड़े चैन सुकून से रहते हैं कि इतनी नाटक बाजी होती थी जब टीचर पढ़ाते थे ध्य जान कहीं और है लेकिन जैसे टीचर से नहना चार हुए हूं यस सर यस सर यह कुश्चन समझ में नहीं आ रहा है लेकिन कॉपी की ओपर इतना नाटक बाजी चल रहा है कोब नाटक बाजी अच्छे से कि लगया कि मतलब आप तो कितने बिजी हो उसको सोचने में और करने में भले बात कुछ पल ले न पड़ रही हो कितनी ट्रेनिंग होती है नाटक बाजी तो इन नाटक बाजियों के अंदर क्या होता है कि हमारी इनर्जी बड़ी जाया होती है हर जगह तो वही कहा जा रहा है और ये पब्लिक स्पीकिंग में भी ये बात निकल के आती निसे होता है कि यार कहीं मुझे ना उठा दिया जाए आओ बेटा आओ आओ लोगों के सामने जाहिर करो अपनी बाते हैं इधर तो दिल धड़क ही रहा था कि कहीं बुलाही न लिया जाए अब मेरी सबोज मेरी ये दिक्कत है मेरी ये कमी है मेरे अंदर कि I do not feel comfortable in public speaking तो I will definitely try to cover up that thing all the time मैं क्लास में सबसे पीछे बैटूंगा बच्चों क्यार में बैठूंगा कि कहीं मेरा नंबर ना आ जाए मैं क्लास में आगे नहीं बैठूंगा इसमें बहुत इनर्जी जाया होती है न तो वही वाली बात लेकिन वहीं एक्सेप्ट कर लेता कि यस मेरे आए आए